Hello friends, welcome once again to GarnishWithRenu. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भरवां तुरई की सब्जी यानी कि स्टफ्ड तुरई। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत ही लजीज और टेस्टी बनती है, वो भी बिना प्याज लहसुन के। जिन्हें तोरई खाना पसंद नहीं वो भी इसे उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। इसे आप पराठा या स्टीम राइस के साथ परोसे, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके टेस्ट की गारंटी मैं देती हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आधा किलो तोरई ली है, इन्हें धोकर हल्का हल्का छील लिया है। मसालों में हम लेंगे एक से डेढ़ बड़ा चम्मच भुनी मूंगफली का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चम्मच कद्दूकस किया अदरक और अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक। अब सबसे पहले हम तोरई को फिंगर साइज में लेंथ वाइज कट कर लेंगे और बीच से इस तरह एक चीरा लगा देंगे जिससे कि इसमें मसाला भरा जा सके। ये देखिए, इस तरह से हम इसे खड़े में चीरा लगा देंगे। तो चलिए सारी तोरई को बीच से कट कर लेते हैं। सारी तोरई को हमने बीच से लेंथ वाइज कट कर लिया है। अब सारे सूखे मसाले और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए, स्टफिंग भी तैयार है। मसालों की स्टफिंग को तोरई में अच्छे से दबाते हुए भरेंगे। ये देखिए, इस तरह से सारे तुरई के पीसेस में हमने स्टफ कर दिया है। ये सब्जी बहुत ही जल्दी बन जाती है, बिल्कुल पाँच मिनट के अंदर बहुत ही टेस्टी सब्जी तैयार होगी। सारे तुरई के पीसेस को हमने स्टफ कर दिया है। अब इसका तड़का बनाएंगे। एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करके हींग जीरे का तड़का करेंगे। अब इसमें एक cup fresh tomato paste add कर रही हूँ। ये पेस्ट मैंने पहले से ही बनाकर रखा हुआ है। ये फ्रेश टोमेटो का पेस्ट है। आप चाहें तो प्याज लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। टोमेटो पेस्ट को ऑयल सेपरेट होने तक भूनेंगे। ये देखिए, तेल अब साइड्स छोड़ रहा है। टमाटर का पेस्ट भी अब बिल्कुल अच्छे से भून चुका है। अब इसमें स्टफ किए हुए तोरई ऐड करेंगे। तोरई बहुत ही सॉफ्ट सब्जी होती है और ये बहुत ही जल्दी पक जाती है। तोरई को हमने ऐड कर दिया है। ऊपर से बचा हुआ सूखा मसाला भी मिला दिया है। हल्के हाथ से इसे मिक्स कर देंगे। आधा कप पानी भी मिला देंगे जिससे सूखे मसाले जले नहीं।
ये देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा पानी हमने डाला है, क्योंकि तोरई का खुद का भी पानी होता है, वो भी थोड़ी देर में छूटने लगेगा। अब इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए लो हीट पर पकाएँगे। बीच में एक दो बार चेक कर सकते हैं। देखिए, इनका कलर चेंज हो चुका है। थोड़ा सा और हमें इन्हें पकाना है। मसाला भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। ग्रेवी भी अच्छी बन चुकी है इसकी। अब हमारी भरवा तोरई की सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। चलिए इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। इस सब्जी को आप टिफिन में रोटी, पूरी, पराठा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, मुझे पूरा विश्वास है आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की झटपट रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक कमेंट करके ज़रूर बताएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, आप जब भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल बटन को भी ज़रूर क्लिक करें, यानी कि उसे प्रेस करें, तभी आपको मेरे न्यू वीडियोस दिखेंगे। ये देखिए, मैंने इसे सर्विंग बाउल में पस-, अ, सर्व कर लिया है। ये बहुत ही मज़ेदार दिख रही है, बहुत ही सुंदर इसका कलर आया है, बहुत ही टेम्पटिंग सब्जी बनी है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.